हेलो बच्चों, I hope कि आप लोग सब अच्छे होंगे अपने अपने घरों पर, और आप लोगों ने अपना एग्ज़ाम भी अच्छे से दिया होगा। अब हम अपना आगे का चैप्टर देखेंगे इस वीडियो से, और जिसमें हम चैप्टर नंबर फोर ले रहे हैं जो कि है राजपूत एज। तो मैं एक्सप्लेन करूँगी रीड करके, तो आप पेंसिल ले लीजिएगा, जो भी वर्ड लगे, जो मैं, जिनको मैं कहूँ आप अंडरलाइन करते जाइएगा, जो आपको भी लगे आपके लिए हार्ड है वो अंडरलाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब मैं रीड करके एक्सप्लेन कर रही हूँ। Parimal was watching a historical serial on TV in which he saw a palace. ठीक है, परिमल एक हिस्टोरिकल सीरियल देख रहा था और वो उसने जब ये सीरियल देखा उसी टाइम उसने एक देखा कि एक महल देखा उस सीरियल में। A thought arose in his mind, और उस तभी उसके दिमाग में एक विचार आया, are such palaces still in existence? क्या ये जो पैलेस हैं, ये महल जो है, क्या आज भी है? Who had constructed such palaces? ये पैलेस, ये महल किसने बनवाए होंगे? Being curious he went to his grandfather to get answer to this and other similar questions. इसी तरीके के कई सवाल लेते हुए और इन सवालों के जवाब के लिए वो इतना ज़्यादा इच्छुक हो गया कि वो अपने ग्रैंडफादर के पास गया। His grandfather uh, told him a few things like what is discussed below. Below. तो उनके ग्रैंडफादर ने जो भी कुछ उन्हें समझाया, एक्सप्लेन किया, जो इस तरीके से है, हम जब आगे पढ़ेंगे वो देखेंगे। Such palaces were constructed by king in ancient time. तो उनके ग्रैंडफादर ने बताया कि इस तरीके का जो पैलेस होते थे वो एंशिएंट टाइम में बनाए जाते थे राजाओं के समय में। We, uh, we can, uh, come across many such palaces, some of which are in ruins, which while other are in good condition. तो उनका, उन्होंने कहा कि इनमें से कुछ ऐसे पैलेस हैं जो कि जो कि टूट फूट गए हैं, बर्बाद हो गए हैं, कुछ आज भी अच्छी कंडीशन में हैं। There is a difference between the construction of structure in present time and the kind of work done in the earlier ages. तो उन्होंने कहा कि आज के टाइम में जो कंस्ट्रक्शन होता है, जो पहले किया जाता था, उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। From this difference we can make out the period during which a particular structure was constructed. तो ये जो डिफरेंसेस के बेसिस पे हम पता कर सकते हैं कि ये जो कंस्ट्रक्शन किया गया है किस पीरियड में किया गया है। Monuments constructed during the Rajput age can be seen even today. तो राजपूत एज के दौरान जो भी मॉन्यूमेंट्स बनाए गए थे वो आज भी हमें देखने को मिलेंगे। To know about that era, let us know about the main Indian dynasties of that time. तो वो उस युग के बारे में जानने के लिए हमें इंडियन डायनेस्टीज के बारे में जानना होगा कि इन मेन इंडियन डायनेस्टीज कौन कौन से थे। Rise of new dynasties. After the death of Emperor Harshvardhan, Uh, in the middle of 7th century CE, many feudal chieftains and landlords declared themselves to be independent and founded new dynasties. तो जब हर्षवर्धन की डेथ हुई सेवन सेंचुरी के मिडल में, तब जो सरदार थे, जो लोग जमींदार थे, उन्होंने क्या किया कि खुद को आज़ाद महसूस करने लगे और उन लोगों ने अपनी अपनी एक नई डायनेस्टी इमर्ज की, ठीक है, नई डायनेस्टी को उभार कर लाए। Many dynasties came into existence. तो उनके मृत्यु के बाद कई डायनेस्टीज आई। The main dynasty ruling North India were Gurjar, Pratihar, Pal, Chalukya, Parmar and Chauhan dynasties in North India. In North India में ये सारे डायनेस्टीज आए और among those among those in South India were the Pallava, Rashtrakuta, Kalyan Kalyani, Chalukya, Chera, Pandya, Chola dynasties. तो नॉर्थ में तो ये सारे आए, गुर्जर, प्रतिहार, पालव, चालुक्य, चालुक्य, परमार, चौहान डायनेस्टी, और साउथ साइड में पालव, राष्ट्रकूट, कल्याणी, चालुक्य, चेर, पांड्या और चोल डायनेस्टीज आए। The kingdom of the early medieval period were divided into two parts. तो जो किंगडम था, ठीक है, वो दो भागों में बटा हुआ था पहले, नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया। तो साउथ इंडिया के हमने डायनेस्टीज देख ली, नॉर्थ इंडिया की भी देख ली। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का चैप्टर देखेंगे कि नॉर्थ इंडिया की जो डायनेस्टीज थी उसमें किस किस ने रूल किया, कब कब वो आई, किसके बाद कौन सी डायनेस्टी आई, वो नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.